Jai Hind, नमस्कार। सैनिक समाचार इंडिया में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। मिल गई एक और तारीख, OROP-2 के ऊपर लेटेस्ट अपडेट। अब मिलेगी OROP-2 एरियर के भुगतान की फाइनल तारीख। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की वेबसाइट पे एक नई तारीख मिल चुकी है। आप सभी को पता है कि 14 दिसंबर 2022 को भारत सरकार द्वारा एक miscellaneous application honourable supreme court of India में फाइल की गई थी और ये 17 दिसंबर 2022 को रजिस्टर हो चुकी थी, लेकिन अभी तक लिस्ट नहीं हुई थी। ये एप्लीकेशन जुड़ी हुई है OROP के ऊपर टाइम एक्सटेंशन से। सरकार को मार्च 2023 तक समय और चाहिए ताकि वो OROP-2 की टेबल बना सके और एरियर जारी कर सके। इसी के ऊपर जो एप्लीकेशन है आप देख पा रहे हैं, tentatively case may be listed on, likely to be listed on, यानी 9 जनवरी 2023 को लाइकली टू बी लिस्टेड, यानी संभावित है कि 9 जनवरी 2023 को यह केस लिस्ट हो सकता है। लिस्ट होने के बाद साथियों इसमें हियरिंग की डेट मिलेगी। जिस दिन हियरिंग की डेट मिलेगी उसी दिन यह तय हो पाएगा कि आपके एरियर के भुगतान की तारीख क्या होगी। इससे पहले हम honourable supreme court of India की वेबसाइट से ये देखते हुए आ रहे थे कि 2 जनवरी 2023 को कोई अपडेट आया है क्या। तो साथियों 2 जनवरी 2023 को honourable supreme court of India में OROP के ऊपर कोई चर्चा या केस लिस्ट नहीं हुआ था, लेकिन अब लिस्ट होने की तारीख जरूर मिल चुकी है। तो इसीलिए तारीख पे तारीख और एक और तारीख 9 जनवरी 2023। अब देखते हैं कि लिस्टिंग की डेट क्या आती है और उसके बाद फाइनल सुनवाई की डेट क्या आती है, वो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन ये बात तय है कि आपको मार्च 2023 तक OROP का कोई भी एरियर मिलने वाला नहीं दिख रहा है। आपको पहली किस्त अप्रैल 2023 के बाद में ही मिल पाएगी। इसके साइड में एक मुद्दा और चल रहा है कि OROP-2 के एरियर को 4 किस्तों की बजाय एक ही किस्त में दिया जाए, तो क्या इसके ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई होगी? तो वो भी आने वाले समय में देखने को पता चलेगा कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई होती है या नहीं। सभी पूर्व सैनिकों की यह राय है कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई ना की जाए। जो OROP-2 के ऊपर सरकार द्वारा फाइनल किया गया है उसी के मुताबिक एरियर मिलने दिया जाए। तो साथियों आपकी क्या राय है, आप भी इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर रखें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।